दोस्तो स्वागते आप सभी का सपने वे ही पूरे होते हैं जिनके लिए नींद उड़ा दी जाए कुछ एसा ही कर दिखाया जुन-जुनु जिले के बुहाना चेत्र के नावता गाउं की रहने वाली इशु यादव नहीं वीरों की कहानिया सुन-सुन जोस्त जगाती हर रोज में तपा तपा कर देह को लेप्टे नेंट बनी फोज में असल में वीर और विरांगनाओ के सेकावटे के हर गाउं से सेना में बेटी या बेटा है इशु यादव का नाम अब उनमें सामिल हो गया है इशु के आर्मी जोइन करने की कहानी भी कुछ हेरत करने वाली है जिस नावता गाउं से इसु है वहाँ से करीब 20-25 लोग सेना में हैं बच्पन में उन्होंने जब सहीदों की किस्य सुने और गाउं में इनकी परतिमा देखी तो सेना में जाने की इच्छा परिवार के सामने रखी नॉम्बर 2021 में एकजाम दिया और कलेर कर लिया लेकिन फिजिकल में वह अटक गई 27 किलो जदा वजन था गरवालों को भी लगता था कि इतना वजन कैसे कम होगा जब सलेक्शन हुआ तब भी 79 किलो वजन था जजबा था मन में देश शेवा का तो पहाड सा वजन गठा दिया एशी लगन लागी मन में ये करके दुनिया को बता दिया दोस्तो इसुवी अदों ने बताया कि अक्सर सहीदों के किसा सुना करती थी जब भी सहीदों की कहानिया और उनके बारे में पड़ा सुना तो मोटिवेशन मिला इसुने बताया कि दादा परवाती लाल चाते थे कि उनकी पोतियां डोक्टर बने इसुने मेडिकल एंट्रेस का एक्जाम भी दिया हालंकि वह सफल नहीं हुई इसुने कहा कि भारतिय सेना में हमारे परिवार से कोई न कोई है लेकिन एक भी बेटी नहीं है इसुको ये बात अकरती थी और बच्पन में ही उन्हें तये कर लिया था किसे ना में किसी बड़े पत पर जाकर बतोर बेटी अपने परिवार और गाउं का नाम रोस्म करेगी जी तोड मेहनत के बाद आज इसु भारतिय सेना के ससस्त्र बल चिकिसा सेवा के बिलेक्टे नर्सिंग सर्विस में लेटिनेंट बन गई है उन्होंने सत्रवी रेंग हासिल की दोस्तो ऐसी ही बारत उर्देश की बेटी के लिए सेर सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूले जेहिंद बंदे मातरम